दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, Jharkhand में पिछले 24 घंटे में मिले बावन पॉजिटिव केस, एक सौ बासठ लोगों ने कोरोना को दिया मात। Jharkhand में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब काफ़ी कम हो गई है। हालांकि खतरा अब भी टला नहीं है और लोगों को सचेत रहने की आवश्यकता है। पिछले 24 घंटे में बावन नए पॉजिटिव मरीज मिले, वहीं एक सौ बासठ लोगों ने कोरोना को हराया। पश्चिमी सिंहभूम से एक मरीज की मौत हुई। अब पूरे राज्य में छह सौ अंठावन एक्टिव केस बचे हैं। Jharkhand में कुल कोरोना संक्रमितों की संख्या तीन लाख पैंतालीस हजार आठ सौ पचासी पहुंच गई है। तीन लाख चालीस हजार दो ठीक भी हुए हैं। Jharkhand में दूसरे राज्यों तक भी बस चलाने की मांग। Jharkhand प्रदेश बस एसोसिएशन का प्रतिनिधिमंडल राज्य के परिवहन आयुक्त किरण कुमारी पासी से मिला। एसोसिएशन ने परिवहन आयुक्त को अपनी विभिन्न समस्याओं से अवगत कराया। एसोसिएशन के प्रतिनिधिमंडल ने परिवहन आयुक्त से Jharkhand से दूसरे राज्य में भी बस चलाने की अनुमति मांगी। कहा कि लंबी दूरी की बसें नहीं चलने से इस व्यवसाय से जुड़े लोगों का जीवन यापन मुश्किल हो रहा है। ऐसे में अंतर्राज्यीय बस सेवा भी राज्य में अब जल्द शुरू की जानी चाहिए। बस का भाड़ा बढ़ाने की भी मांग परिवहन आयुक्त के समक्ष रखी गई है। आज होगी अनलॉक सिक्स की घोषणा, हो सकती है बड़ी छूट। अनलॉक सिक्स के लिए राज्य की सरकार मंगलवार को दिशा निर्देश जारी कर सकती है। इसको देख, देखते हुए सरकार के निर्णय पर कोचिंग संचालकों, कोचिंग शिक्षकों और मंदिर के पुजारियों की नजरें टिकी गई हैं। Jharkhand में 22 अप्रैल को स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह शुरू हुआ था। कोरोना संक्रमण की दर कम होने के बाद 3 जून से सरकार मिनी लॉकडाउन में छूट दे रही है। इसे अनलॉक कहा जा रहा है। अनलॉक वन से अनलॉक फाइव के बीच बाजार खोलने, बस परिचालन, mall, cinema hall, park, restaurant खोलने की छूट राज्य सरकार दे चुकी है। लेकिन मंदिरों का दरवाजा भक्तों और कोचिंग क्लास का दरवाजा छात्रों के लिए खोलने पर सरकार ने अब तक फैसला नहीं लिया है। लॉकडाउन के बावजूद Jharkhand में सरकार की बड़ी कमाई। दोस्तों, कोरोना के कारण लगे लॉकडाउन के बावजूद Jharkhand सरकार की कमाई में पिछले वर्ष के अपेक्षा इस इजाफा हुआ है। वित्तीय वर्ष 2021-22 की पहली तिमाही में वाणिज्यिक कर विभाग का कर संग्रह तीन हजार छह सौ उनचास दशमलव दो एक करोड़ रुपए रहा है, जो कि पिछले वर्ष की समान अवधि में हुई टैक्स वसूली दो हज़ार तीन सौ तेईस दशमलव तीन शून्य करोड़ से तेरह सौ पच्चीस दशमलव नौ एक करोड़ अधिक है। आईजीएसटी सेटलमेंट के तहत Jharkhand को चार सौ चौंसठ करोड़ और जीएसटी कंपनसेशन के रूप में तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए राज्य को हासिल हुए। हालांकि पिछले वर्ष से तुलना करें तो कंपनसेशन के मद में जो राशि आई है वह कम है।
झारखंड को मिली कोविशील्ड की डेढ़ लाख डोज। दोस्तों, झारखंड में वैक्सीनेशन की रफ्तार को बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार हर संभव प्रयास करे, कर रही है। इसी कड़ी में झारखंड को एक लाख पचास हजार डोज उपलब्ध कराई गई है। आपको बता दें कि उनतीस जून को वैक्सीन का स्टॉक खत्म हो चुका था। उसके बाद दो जुलाई को कोविशील्ड के चार दशमलव चार नौ हजार डोज झारखंड को मिली थी, लेकिन डोज फिर से कम हो गई थी, जिसके बाद केंद्र ने जुलाई के कोटे में से वैक्सीन राज्य को आवंटित कराई गई है। आपको बता दें कि 9 जुलाई को राज्य को कोवैक्सीन की एक लाख डोज मिलेगी, जबकि 15 जुलाई को दो लाख संतावन हजार कोविशील्ड की केंद्र के द्वारा राज्य को दी जाएगी। झारखंड में गरीब मेधावी छात्रों को सरकार देगी एक लाख रुपए की सौगात। दोस्तों, झारखंड में तकनीकी शिक्षा में छात्राओं की भागीदारी बढ़ाने को लेकर बेहतरीन कदम उठाए गए हैं। राज्य की वैसी छात्राएं जो डिप्लोमा से लेकर एमटेक तक की डिग्री लेने जा रही हैं, उन्हें राज्य सरकार कोर्स के हिसाब से दस हजार से लेकर एक लाख रुपए तक की राशि देगी। यह प्रस्ताव उच्च तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग द्वारा तैयार की गई थी, जिसे मुख्यमंत्री ने सोमवार को अपनी मंजूरी दे दी है। तैयार प्रस्ताव के अनुसार एनआईआरएफ रैंकिंग के शीर्ष सौ के रैंकिंग में आने वाले वैसे संस्थान अथवा विश्वविद्यालय जो राज्य में स्थित हो या राज्य के बाहर स्थित हो, उसमें पढ़ाई करने वाली छात्राओं को राज्य सरकार एक लाख रुपए की राशि देगी। राज्य के मैट्रिक व इंटर के अस्सी हजार छात्रों के रिजल्ट पर मंडराया खतरा। दोस्तों, झारखंड एकेडमिक काउंसिल के मैट्रिक और इंटर के लगभग अस्सी हजार छात्रों के रिजल्ट्स पर कोरोना महामारी के कारण संकट मंडराने लगा है। अगर अगले हफ्ते तक इन छात्रों की प्रैक्टिकल परीक्षा नहीं हुई तो रिजल्ट पेंडिंग हो सकता है। आपको बता दें कि इनकी परीक्षा के लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने आपदा प्रबंधन विभाग से अनुमति मांगी है, लेकिन अब तक इसकी अनुमति नहीं मिली है। अगर अनुमति मिलने में देरी होती है तो ऐसे छात्रों का रिजल्ट पेंडिंग होना तय है। आपको बता दें कि ये वैसे छात्र हैं जो कोरोना की दूसरी लहर के कारण प्रैक्टिकल की परीक्षा नहीं दे सके थे। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार झारखंड एकेडमिक काउंसिल को भी जुलाई में ही मैट्रिक के साथ साथ इंटरमीडिएट का रिजल्ट प्रकाशित करना है। Ranchi के tribal activist father Stan Swamy का मुंबई के हॉस्पिटल में निधन। दोस्तों, भीमा कोरेगांव मामले में गिरफ्तार Ranchi के tribal activist father Stan Swamy का निधन हो गया है। चौरासी साल के स्टेन स्वामी को बॉम्बे हाईकोर्ट के आदेश पर 30 मई को मुंबई के होली फैमिली अस्पताल में भर्ती कराया गया था। रविवार को उनकी सेहत और बिगड़ गई, जिसके बाद उन्हें आईसीयू से वेंटिलेटर पर, जी हाँ, आईसीयू में वेंटिलेटर पर रखा गया था। इसके बाद उनकी तबीयत में सुधार नहीं हुआ और आखिरकार उनका निधन हो गया। कहा जा रहा है कि उन्हें सांस लेने में परेशानी हो रही थी।
आज होगी झारखंड कैबिनेट की बैठक, लग सकती है कई प्रस्तावों पर मुहर। दोस्तों, मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा सूचित किया गया है कि मंत्रिपरिषद की बैठक मंगलवार दिनांक 6 जुलाई को चार बजे झारखंड मंत्रालय यानी प्रोजेक्ट भवन में होगी। इधर मुख्यमंत्री hemant soren ने फादर स्टेन स्वामी के निधन पर गहरा दुख व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने कहा, फादर स्टेन स्वामी ने अपना जीवन आदिवासी अधिकारों के लिए काम करते हुए समर्पित कर दिया। जगन्नाथ मंदिर से रथ यात्रा निकालने के लिए हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर। दोस्तों, Ranchi के जगन्नाथपुर स्थित जगन्नाथ मंदिर से रथ यात्रा निकालने की मांग को लेकर झारखंड हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया है। रथ यात्रा निकालने का आदेश दिए जाने की मांग को लेकर हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है। जगन्नाथ मंदिर न्यास समिति की ओर से उच्च न्यायालय में जनहित याचिका दाखिल की गई है। याचिका में कहा गया है कि पिछले 300 साल से अधिक समय से Ranchi के जगन्नाथ मंदिर से रथ यात्रा निकलती है, लेकिन पिछले साल कोरोना संक्रमण को देखते हुए रथ यात्रा नहीं निकाली गई थी। याचिकाकर्ता ने अदालत से मांग की है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार Ranchi में भी जगन्नाथ मंदिर से मौसी बाड़ी तक रथ यात्रा निकालने की अनुमति दी जाए। अगले महीने आ सकती है कोरोना वायरस की तीसरी लहर। दोस्तों, कोरोना वायरस की तीसरी लहर अगस्त के मध्य तक भारत में आने की संभावना है, जबकि सितंबर में पहले चरम पर हो सकती है। यह सोमवार को एक रिपोर्ट में दावा किया गया है। आपको बता दें कि देश में दूसरी लहर अभी खत्म नहीं हुई है। एसबीआई रिसर्च द्वारा प्रकाशित Covid nineteen the race to finishing line शीर्षक वाले रिपोर्ट में बताया गया है कि टीकाकरण ही एकमात्र बचने का उपाय है, क्योंकि वैश्विक आंकड़ों से पता चलता है कि औसतन तीसरी लहर के चरम मामले दूसरी लहर के समय के चरम मामलों के लगभग एक दशमलव सात गुना हो सकते हैं। बताया गया है कि भारत में केवल चार दशमलव छः प्रतिशत ही आबादी को पूरी तरह से टीका लगाया गया है, जबकि बीस दशमलव आठ प्रतिशत को एक खुराक मिली है। यह अमेरिका, यूके, इजराइल, स्पेन सहित अन्य देशों की तुलना में बहुत कम है। झारखंड में इधर से उधर हुए कई वरिष्ठ पुलिस अधिकारी, अधिसूचना जारी। दोस्तों, सरकार ने पुलिस महकमे में व्यापक फेरबदल किया है। सोमवार को किए गए फेरबदल के तहत पदस्थापना के लिए प्रतीक्षारत वरिष्ठ आईपीएस संजय आनंद लाठकर को एडीजी बनाया गया है। वहीं एसएसपी धनबाद असीम विक्रांत मिंज को डीआई डीआईजी कोल्हान क्षेत्र चाईबासा बनाया गया है। इसी प्रकार डीआईजी होमगार्ड व अग्निशमन सेवा केंद्र सेवा नरेंद्र कुमार सिंह को डीआईजी हजारीबाग, डीआईजी कोल्हान क्षेत्र राजीव रंजन सिंह को अगले आदेश तक डीआईजी झारखंड सैन्य police, Ranchi DIG rail Jharkhand Shailendra Kumar Singh को डीआईजी भ्रष्टाचार निरोधक bureau Ranchi, DIG budget Patel Mayur Kanhaiya Lal को डीआईजी bokaro के पद पर पदस्थापित किया गया है।
दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है, दिल्ली एनसीआर में महसूस किए गए भूकंप के झटके। दोस्तों, दिल्ली एनसीआर के कई इलाकों में सोमवार रात भूकंप के झटके महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के अनुसार रिएक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता का तीन दशमलव सात दर्ज की गई है। भूकंप के झटके रात दस बजकर छत्तीस मिनट में महसूस किए गए। भूकंप का के, भूकंप का केंद्र हरियाणा के झज्जर से 10 किलोमीटर उत्तर की ओर था। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के अनुसार भूकंप की गहराई पाँच किलोमीटर थी। सीबीएसई की अगले सत्र के लिए दसवीं बारहवीं कक्षा की विशेष मूल्यांकन योजना घोषित। दोस्तों, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई ने सोमवार को 2021-22 सत्र के लिए कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं के लिए एक विशेष मूल्यांकन योजना की घोषणा कर दी है। सीबीएसई के नए मानदंडों के अनुसार शैक्षणिक सत्र 2021-22 के पाठ्यक्रम को दो भागों में विभाजित किया गया है। इस योजना के साथ प्रत्येक टर्म में 50 प्रतिशत सिलेबस कवर किया जाएगा। सीबीएसई ने कहा है कि उसका नया शैक्षणिक सत्र प्रत्येक सत्र में पाठ्यक्रम के 50 प्रतिशत के साथ दो टर्म में विभाजित किया जाएगा। पहले टर्म की परीक्षा नवंबर दिसंबर में और दूसरे टर्म के लिए परीक्षा मार्च अप्रैल में होगी। Ranchi हावड़ा शताब्दी ट्रेन गंगा घाट के पास विंच मशीन से टकराई, बाल बाल बचे सैकड़ों यात्री। दोस्तों, Ranchi हावड़ा शताब्दी ट्रेन सोमवार को दुर्घटनाग्रस्त होने से बाल बाल बच गई। ट्रेन गंगाघाट स्टेशन के निकट पटरी पर रखी विंच मशीन से टकरा गई। 80 से 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रही ट्रेन के सैकड़ों यात्री बाल बाल बच गए। ट्रेन के लोको पायलट के समय रहते ब्रेक लगाने से बड़ा हादसा टल गया। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि ट्रैक के किनारे पड़े बलेस्ट ट्रैक पर आ गए। कुछ कदम तक विंच मशीन को घसीटते हुए ले गई। इस घटना में 25 मिनट तक ट्रेन रुकी रही। रेलवे ट्रैक से मशीन को हटाए जाने के बाद फिर से ट्रेनों का परिचालन शुरू हुआ। 7 जुलाई को हो सकता है मोदी कैबिनेट का पहला विस्तार। मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल में पहला मंत्रिमंडल विस्तार बुधवार को हो सकता है। इस विस्तार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एनडीए के चार सहयोगी दलों जदयू, लोजपा, अन्ना द्रमुक और अपना दल को सरकार में प्रतिनिधित्व देंगे। इसके अलावा वाईएसआर कांग्रेस को भी सरकार में शामिल किए जाने की चर्चा है। खबरों के अनुसार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मंगलवार को मंत्रिमंडल विस्तार के संदर्भ में कई अहम बैठकें करेंगे। असम में पूर्व मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल को दिल्ली पहुंचने का संदेश दिया गया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया, भूपेंद्र यादव को फिलहाल दिल्ली में ही रहने के लिए कहा गया है।
एम एस धोनी ने पत्नी साक्षी को शादी की सालगिरह पर दिया स्पेशल गिफ्ट। दोस्तों, एम एस धोनी साक्षी के लिए एनिवर्सरी पर खूबसूरत गिफ्ट लेकर आए हैं। धोनी ने साक्षी को चमचमाती हुई कार गिफ्ट में दी है। अपने पति से जुड़ी तस्वीरें फैंस के साथ शेयर करते हुए उन्होंने बताया कि धोनी ने उन्हें शादी की सालगिरह पर क्या तोहफा दिया है। इस मौके पर सोशल मीडिया पर कई हस्तियों ने उन्हें बधाई और शुभकामनाएं भी दी हैं। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान और दिग्गज महेंद्र सिंह धोनी और उनकी पत्नी ने 4 जुलाई को अपनी शादी की 11वीं सालगिरह मनाया। टीम इंडिया को दो विश्व कप जिताने वाले कप्तान धोनी ने साल 2010 में अपने बचपन की दोस्त साक्षी से शादी की थी। झारखंड के मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने कहा, फादर स्टेन स्वामी की मौत की जवाबदेही केंद्र ले। दोस्तों, झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा कि फादर स्टेन स्वामी की मौत केंद्र की उदासीनता के कारण हुई है। केंद्र सरकार को इसकी जवाबदेही लेनी चाहिए। मुख्यमंत्री का कहना है कि उन्हें उचित चिकित्सा सेवा उपलब्ध नहीं कराई गई, जिसके कारण से उनकी मौत हो गई। मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने ट्वीट कर अपनी भावनाओं को साझा किया है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल में लिखा है कि फादर स्टेन स्वामी के निधन के बारे में जानकर स्तब्ध हूँ स्तब्ध हूँ। उन्होंने अपना जीवन आदिवासी अधिकारों के लिए काम करते हुए समर्पित कर दिया। मैंने उनकी गिरफ्तारी और कैद का कड़ा विरोध किया था।